Chana daal Tadka बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक छोटी कटोरी चना दाल ले ली है। इसे हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और इस पर मैंने दो गिलास पानी मिलाया है। इसके बाद आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक डालेंगे और ढक्कन बंद करके इसे हम आठ से दस सीटी आने तक पकाएँगे। चना दाल को पकने में थोड़ा समय लगता है, इसीलिए हम इसे थोड़ी देर तक पकाएँगे। फिर एक मैंने कढ़ाई ली है, इस पे मैंने सरसों का तेल लिया है। आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं, सरसों के तेल से स्वाद ज़्यादा बढ़िया आता है। दो तेज पत्ता, दो सूखे लाल मिर्च, एक छोटी चम्मच जीरा, आधी दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और आधी छोटी चम्मच हींग पाउडर डाला है। इन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे और इसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज कट करके डालेंगे। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज आधी पक गई है तो अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी मिलाएँगे। इन सबको भी अच्छे से भून लेंगे। अदरक अदरक लहसुन और प्याज को अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर मिलाया है। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी एक चम्मच मिला सकते हैं। मसाले अच्छे से भुन जाने चाहिए। इनमें से तेल अच्छे से ऊपर आने लगा है। अब इसमें मैंने एक चम्मच शुगर डाली है और आधी छोटी चम्मच नमक मिलाया है। अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए डाल देंगे। टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। टमाटर अच्छे से गल जाए, तब हम एक बार दाल को चेक कर लेंगे। दाल अगर हमारी पकी है तो हम इस पर दाल को मिला लेंगे। दाल हमारी अभी काफ़ी गाढ़ी लग रही है, इसलिए हम इसमें एक कप पानी और मिलाएँगे, क्योंकि अभी हमें दाल को पकाना है और पाँच से सात मिनट तक हमें दाल को पकने देना है, जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा। दाल को मीडियम फ्लेम पर पाँच से सात मिनट तक अच्छे से पकने दें। देखिए, दाल पे अच्छे से बॉयल आने लगा है।
अब इस पे मैंने थोड़े से कटे हुए कच्चे नारियल मिलाए हैं। अगर आपके पास हो तो आप कच्चे नारियल ज़रूर मिलाएँ, इससे दाल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा धनिया पत्ता। हमारी दाल बनके रेडी हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। हमारी दाल बनके रेडी हो गई। देखिए कितनी अच्छी और थिक बनी है। हम थोड़ा सा कच्चे नारियल से इसे डेकोरेट कर लेंगे। अगर recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये दाल परिवार के तीन से चार लोगों के लिए काफ़ी है।